Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं क्लास एट का chapter four Bepin Choudhury's lapse of memory को एक्सप्लेन करूंगी। तो चलिए बिना वक्त गवाए इस कहानी को शुरू करते हैं। इस कहानी की शुरुआत में बताया गया है कि हर सोमवार बिपिन चौधरी काम से वापस आने के बाद किताबें खरीदने के लिए न्यू मार्केट में स्थित कालीचरण की पुस्तकों की दुकान पर जाया करता था। वह क्राइम स्टोरीज़, गोस्ट स्टोरीज़ और थ्रिलर की किताबें खरीदता था। वह पांच किताबें खरीदता था ताकि वह उन्हें हफ्ते के अंदर ही पढ़ सके। बिपिन चौधरी अकेला रहता था और वह मिलनसार व्यक्ति नहीं था। उसके कुछ ही दोस्त थे और वह बेकार की चैट में समय बिताना बिल्कुल पसंद नहीं करता था। आज बिपिन बाबू जब कालीचरण की दुकान पर किताबें खरीदने के लिए आया था, तब उसे ये महसूस हुआ कि जैसे कोई उसे करीब से देख रहा था। वह गोल घूम गए। तभी उन्होंने देखा कि सामने से एक आदमी उन्हें देखकर मुस्कुराता है। फिर बिपिन बाबू उससे कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि तुम मुझे पहचानते हो, क्या हम पहले मिले हैं? वह आदमी ये सुनकर हैरान हो गया। उसने बिपिन बाबू से कहा कि हम पूरे सप्ताह मिले हैं और वह उनसे ये भी कहता है कि उसी ने उन्हें हुंड्रू फॉल्स में ले जाने के लिए एक कार की व्यवस्था की थी 1958 में, वो भी रांची में। फिर वह आदमी बिपिन बाबू को अपना नाम परिमल घोष बताता है। ये सुनकर बिपिन बाबू को ऐसा लगता है जैसे कि वह आदमी उनसे कुछ गलत कह रहा है, क्योंकि वह कभी रांची गए ही नहीं। हाँ, हालांकि उसने कई बार रांची जाने के बारे में सोचा था, पर वह कभी भी जा नहीं पाया। फिर बिपिन बाबू उस आदमी से पूछते हैं कि क्या आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ? इस बात पर वह आदमी उनसे कहता है कि कौन बिपिन चौधरी को नहीं जानता है। फिर बिपिन बाबू इस बात को सुनकर किताब की अलमारियों की ओर देखते हुए उससे कहते हैं कि आप ज़रूर कोई गलती कर रहे हैं, क्योंकि मैं कभी रांची गया ही नहीं। वह आदमी इस बात पर ज़ोर से हंसता है और फिर बिपिन बाबू से कहता है कि मिस्टर चौधरी जी, आप हुंदेरो फॉल्स में गिर गए थे और आपके दाहिने घुटने पर चोट भी लग गई थी और मैं ही आपके लिए आयोडीन लाया था और अगले दिन नेतारहाट जाने के लिए मैंने आपके लिए एक कार की व्यवस्था भी की थी और आपको घुटने में बहुत दर्द हो रहा था, क्या आपको कुछ भी याद नहीं आ रहा? इसके बाद बिपिन बाबू उस आदमी से यानी कि परिमल घोष से पूछते हैं कि क्या कोई और भी है जो उसे जानता हो रांची में?
फिर वह आदमी बिपिन बाबू को मिस्टर दिनेश मुखर्जी के बारे में बताता है और उन्हें ये भी याद दिलाता है कि वो वहाँ एक बंगले में रुके थे। उन्हें होटल का खाना पसंद नहीं था, इसलिए वे अपने खाने को सिर्फ बावर्ची से ही बनवाया करते थे। फिर वह आदमी उन्हें मिस्टर मुखर्जी के बारे में बताता है और उनसे कहता है कि मिस्टर मुखर्जी अपनी बहन के साथ रहते थे और वहीं पर उन्होंने चंद्रमा की लैंडिंग के बारे में अपना तर्क भी रखा था। फिर वह आदमी बिपिन बाबू से ये भी कहता है कि वह उनके बारे में बहुत कुछ जानता है, जैसे कि वह अपने साथ एक किताब का थैला रखना पसंद करते हैं। ये बात सुनकर बिपिन बाबू उससे सवाल पूछते हैं कि वह 1958 में किस महीने की बात कर रहा है। तब वह उन्हें बताता है कि वह 1958 में अक्टूबर महीने की बात कर रहा है। इस बात पर बिपिन बाबू उससे कहते हैं कि वह 1958 में कानपुर में किसी दोस्त की पूजा में शामिल होने के लिए गए थे। इसके बाद बिपिन बाबू उस आदमी से कहता है कि वो कोई गलती कर रहा है और वो उसे वहाँ से जाने के लिए भी कहता है, पर वो आदमी वहाँ से नहीं जाता है और ना ही वो अपनी बकबक बंद करता है। फिर वो आदमी बिपिन बाबू के पास आकर उनसे कहता है कि आप बहुत अजीब हैं, क्या आपको ये भी याद नहीं है कि एक शाम आपने मेरे साथ बंगले में चाय पी थी, जहां आपने मुझे अपने परिवार के बारे में बताया था। आपने मुझे बताया था कि आपका कोई बच्चा नहीं था, आप अपनी पत्नी को 10 साल पहले ही खो चुके थे और आपका एक लौता भाई था जिसकी पहले ही मौत हो चुकी थी। यही वजह थी जिस वजह से आप मेंटल हॉस्पिटल का दौरा नहीं करना चाहते थे। जैसे ही बिपिन बाबू ने ये बातें सुनी, उन्होंने किताब के पैसे दिए और वो दुकान से बाहर चले गए और वो आदमी उन्हें वहीं से देखता रहा। अब आगे हम इसके पार्ट टू को पढ़ते हैं। बिपिन बाबू ने अपनी कार को लाइट हाउस सिनेमा के पास बर्टम स्ट्रीट में पार्क किया हुआ था। वह अपनी कार में बैठते हैं और ड्राइवर को चलने के लिए कहते हैं। इसके बाद बिपिन बाबू को पछतावा हो रहा था कि उन्होंने उस आदमी पर इतना ध्यान क्यों दिया और वह मन ही मन ये सोच रहे थे कि वे कभी रांची गए ही नहीं और उन्हें ये भी समझ नहीं आ रहा था कि ऐसी घटना को वो कैसे भूल सकते हैं जो छः या सात साल पहले हुई थी, जबकि उनकी मेमोरी बहुत अच्छी है। अब बिपिन बाबू को ऐसा लग रहा था जैसे कि वो अपनी मेमोरी खो रहे हैं। उनका बार-बार ये सोच सोच कर दिमाग खराब हो रहा था। वो बस यही सोच रहे थे कि ऐसा कैसे हो सकता है। वह अपने ऑफिस में रोज काम करते हैं,
जो कि एक बड़ी फार्म थी, और वह अपने काम को बहुत ज़िम्मेदारी के साथ करते हैं और वह कभी भी कुछ गलती होने के बारे में सोच भी नहीं सकते। फिर ऐसा क्यों हो रहा है? बार बार बिपिन चौधरी इसी बात को सोचे जा रहे थे।
बिपिन चौधरी मन ही मन ये सोच रहे थे कि केवल आज ही उन्होंने आधे घंटे के लिए उस आदमी से बात की, फिर भी वह उनके बारे में बहुत कुछ जानता था।
यहाँ तक कि उसे उनकी बहुत सी पर्सनल बातों के बारे में भी मालूम था, जैसे कि किताब के बैग के बारे में, पत्नी की मौत और भाई के पागलपन के बारे में। बिपिन बाबू को ऐसा लग रहा था कि वह आदमी उनसे जानबूझकर झूठ बोल रहा था, क्योंकि वह 1958 में अपने दोस्त हरिदास बागची के घर कानपुर में पूजा के लिए गए थे। बिपिन बाबू अपने दोस्त हरिदास को पत्र लिखने की सोचते हैं, तभी अचानक उन्हें याद आता है कि उनका दोस्त हरिदास कुछ हफ्ते पहले ही अपनी पत्नी के साथ जापान चले गए और उसे उनका पता भी मालूम नहीं था। लेकिन फिर वो सोचते हैं कि उन्हें प्रमाण की क्या ज़रूरत है, क्योंकि वह खुद जानते हैं कि वह कभी रांची गए ही नहीं। यही बात सोच सोचकर बिपिन बाबू के दिमाग में बेचैनी हो रही थी। अब वह अपनी शंका को दूर करना चाहते थे। इसके बाद बिपिन बाबू ने अपने पैंट को ऊपर किया ताकि वे ये देख सके कि वाकई में दाहिने घुटने पर कोई कट का निशान है भी या नहीं। उन्हें अपने घुटने पर एक पुराने इंच का लंबा सा निशान दिखाई दिया, लेकिन ये बताना बहुत मुश्किल था कि वह चोट कब की थी। उन्हें लगा कि शायद ये चोट तब की भी हो सकती है जब वो एक लड़का हुआ करते थे। उन्होंने ऐसी घटना को याद करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें कुछ भी याद नहीं आया। तभी बिपिन बाबू को अचानक दिनेश मुखर्जी का ख्याल आया। उस आदमी ने यानी कि परिमल घोष ने उन्हें कहा था कि दिनेश मुखर्जी भी उसी समय रांची में थे। उन्हें लगा कि सबसे अच्छा रहेगा कि उनसे ही पूछा जाए। दिनेश मुखर्जी बेनिंगटन स्ट्रीट के पास ही रहते थे। अब बिपिन बाबू तुरंत ही उनके पास जाना चाहते थे, पर उन्हें लगा कि दिनेश उनके बारे में क्या सोचेगा, क्योंकि उन्हें लगा कि वे तो ये जानते ही हैं कि वे कभी रांची गए ही नहीं, और उन्हें लगा कि अगर ये बात वो दिनेश से पूछेंगे तो वो उन्हें पागल समझेगा, इसलिए उन्होंने सोचा कि ना पूछना ही बेहतर होगा। और बिपिन बाबू ये भी जानते थे कि दिनेश हमेशा से उनको सुनाता रहा है। इसके बाद बिपिन बाबू अपने घर वापस आ जाते हैं और अपने कमरे में आराम से बैठकर कोल्ड ड्रिंक पीने लगते हैं। उन्हें इससे बहुत आराम मिल रहा था।
रात के खाने के बाद वे थ्रिलर की किताबें पढ़ते हुए उसमें खो गए और वो उस आदमी यानी कि परिमल घोष के बारे में सब कुछ भूल गए। अगले दिन बिपिन बाबू अपने ऑफिस पर पहुँचे, पर गुजरते घंटों के साथ ही उनके दिमाग में वो सारी घटनाएं याद आ रही थी। फिर से वो उसी बात को सोचने में लग गए कि अगर उनकी मुलाकात उस आदमी से हुई थी तो उन्हें याद क्यों नहीं आ रहा। लंच से ठीक पहले बिपिन बाबू ने दिनेश मुखर्जी को फ़ोन करने का फैसला किया। उन्होंने सोचा कि फ़ोन पर सवाल पूछकर निपटारा करना ही बेहतर होगा।
और कम से कम उसके चेहरे पर शर्मिंदगी नहीं दिखेगी। फिर उन्होंने नंबर डायल किया two three five six one six. उन्होंने पूछा, क्या आप दिनेश बोल रहे हैं? मैं बिपिन बोल रहा हूँ। दिनेश ने कहा, अच्छा अच्छा, क्या खबर है? बिपिन बाबू ने उन्हें कहा, वह बस ये पता लगाना चाहते हैं, क्या आपको याद है कि 58 में, यानी कि 1958 में एक घटना हुई थी। फिर दिनेश ने कहा, 58 क्या घटना हुई थी? फिर बिपिन ने उनसे पूछा कि उस साल के बीच में आप कलकत्ता में थे? फिर दिनेश ने बिपिन बाबू को एक मिनट रुकने के लिए कहा और उन्होंने कहा कि वह अपनी डायरी में चेक करके बताएंगे। इसके बाद बिपिन बाबू की दिल की धड़कन बढ़ गई, उन्हें पसीना आने लग गया। एक मिनट के लिए सन्नाटा छा गया। फिर दिनेश मुखर्जी ने उनसे कहा कि फरवरी के आसपास वह कृष्णा नगर में एक भतीजे की शादी में गए थे। फिर बिपिन बाबू ने उनसे पूछा कि आप रांची की यात्रा में गए थे? दिनेश बाबू ने उनसे कहा, नहीं, मैं जाना चाहता था। फिर बिपिन बाबू ने दिनेश मुखर्जी को धन्यवाद दिया और उन्होंने टेलीफोन रिसीवर को नीचे पटक दिया। अब ये बात जानकर बिपिन बाबू का दिमाग ख़राब हो गया था। वो अपने साथ टिफ़िन बॉक्स में सैंडविच लाए थे, उन्होंने वो भी नहीं खाया। उनकी भूख मर चुकी थी। मिस्टर मुखर्जी ने उनकी चिंता को और बढ़ा दिया था। अब आगे हम इसके पार्ट थ्री को पढ़ेंगे। लंच टाइम के बाद बिपिन बाबू को ये महसूस हुआ कि वे अपने डेस्क पर बैठकर काम नहीं कर सकते। वो सोच रहे थे कि उनको 25 वर्ष हो चुके हैं इस फार्म में काम करते हुए, पर कभी भी उनके साथ ऐसा नहीं हुआ। बिपिन बाबू बहुत ही हार्ड वर्किंग वर्कर थे। उनकी अलग ही रेपुटेशन थी उनके फॉर्म में। लेकिन आज पहली बार वो अपने आप को अस्वस्थ महसूस कर रहे थे। उनका सिर चकरा रहा था, वे सही से काम नहीं कर पा रहे थे, इसलिए वे अपने घर पर आ गए। उस समय दो बजकर तीस मिनट हुए थे। बिपिन बाबू अपने बिस्तर पर लेट गए और वो अपने दिमाग पर जोर डालने की कोशिश भी कर रहे थे। वो ये भी जानते थे कि दिमाग पर चोट लगने से किसी की भी याददाश्त खो सकती है,
लेकिन उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि कोई एक व्यक्ति किसी एक घटना को छोड़कर और चीज़ों को कैसे याद रख सकता है।
उसे इससे जुड़े हुए क्लू नहीं मिल रहे थे।
वो फिर से वही बात सोचने लग गया कि वह हमेशा से रांची जाना चाहता था, लेकिन अगर वो वहाँ गया भी है तो उसे कुछ भी याद क्यों नहीं आ रहा? ये कैसे संभव हो सकता है कि उसे कुछ भी याद नहीं आ रहा? सात बजकर तीस मिनट पर उनके पास उनका नौकर आता है और उन्हें बताता है कि उनसे मुलाकात करने के लिए कोई आया है जिसका नाम चुन्नीलाल बाबू है। बिपिन बाबू जानता था कि वो उसके पास क्यों आया है। बिपिन बाबू और चुन्नीलाल स्कूल में साथ-साथ पढ़ते थे। अब चुन्नीलाल बुरे वक्त से गुजर रहा था। वह किसी नौकरी के सिलसिले में बिपिन बाबू की सहायता चाहता था। बिपिन बाबू जानते थे कि वे कुछ नहीं कर सकते और वो उसे पहले भी ये बात बता चुके थे। फिर भी चुन्नीलाल उनके पीछे पड़ा था। इसलिए बिपिन बाबू नौकर से ये संदेश देने को कहते हैं कि वह एक सप्ताह तक चुन्नीलाल से नहीं मिल सकते। लेकिन जैसे ही नौकर ने कमरे से बाहर कदम रखा, फिर बिपिन बाबू को अचानक से कुछ याद आया। वो सीढ़ियों से नीचे उतरे और चुन्नीलाल के पास मिलने के लिए आए। उन्होंने चुन्नीलाल से पूछा कि क्या उसे 1958 में उसके रांची जाने के बारे में कुछ पता है? चुन्नीलाल को याद था। उसने बिपिन बाबू को देखते हुए कहा कि 58 या 59। उसे लगा कि इतनी अच्छी मेमोरी वाला कोई आदमी इस बात को कैसे भूल सकता है। फिर बिपिन बाबू ने उससे पूछा कि क्या आपको यकीन है कि मैं रांची गया था? इसके बाद चुन्नीलाल सोफे में बैठ गया और बिपिन बाबू को घूरने लगा। उसने फिर बिपिन बाबू से कहा, क्या आप ड्रग्स या कुछ और ले रहे हैं? इसके बाद उसने ये भी कहा कि मुझे पता है कि पुरानी दोस्ती आपके लिए बहुत मायने नहीं रखती है।
लेकिन कम से कम आपके पास एक अच्छी याददाश्त तो थी। इसके बावजूद भी आप रांची की यात्रा के बारे में सब कुछ भूल गए। फिर चुन्नीलाल बिपिन बाबू से कहता है कि क्या आपको याद है कि मेरी आखिरी नौकरी क्या थी? बिपिन बाबू ने जवाब दिया, हाँ, बेशक याद है कि तुम ट्रैवल एजेंसी में काम करते थे। फिर वह बिपिन बाबू से ये पूछता है कि आपको याद है या नहीं है कि मैंने ही आपकी रांची के लिए रेलवे की टिकट बुकिंग की थी। फिर वह उनसे कहता है कि मैं ही आपको देखने के लिए रेलवे स्टेशन पर गया था। आपके डिब्बे में कोई भी फैन काम नहीं कर रहा था। मैंने इलेक्ट्रीशियन को बुलाकर उसे ठीक करवाया था। क्या आप सब भूल गए हैं? फिर चुन्नीलाल ने बिपिन बाबू से कहा कि जो भी बात है तुम्हें शायद अच्छी नहीं लग रही है। उसने ये भी कहा कि मुझे आपके स्वास्थ्य की चिंता है।
इसके बाद बिपिन बाबू ने उससे कहा कि शायद मैं कुछ ज़्यादा ही मेहनत कर रहा हूँ, जिस वजह से ऐसा हो रहा है।
और उन्होंने ये भी कहा कि अब उन्हें किसी डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। इसके बाद चुन्नी लाल को ऐसा लगता है कि बिपिन बाबू की हालत सही नहीं है, जिस वजह से वो अपनी नौकरी का जिक्र उनसे नहीं कर पाता और वहाँ से चला जाता है। अगले दिन बिपिन बाबू डॉक्टर परेश चंदा के पास जाता है। परेश चंदा एक यंग फिजिशियन थे, जिनकी आंखें चमकीली और नाक तीखी थी। बिपिन बाबू ने अपनी समस्या के बारे में डॉक्टर चंदा को बताया। उन्होंने कहा कि आपको इस भयंकर बीमारी का इलाज करना होगा और उन्होंने ये भी कहा कि ये बीमारी उनके काम को कितना प्रभावित कर रही है। डॉक्टर चंदा के कुछ समझ में नहीं आ रहा था, उनका सिर हिल गया इस बात को सुनकर। उन्होंने बिपिन बाबू से कहा कि चौधरी जी, आज तक मैंने ऐसा मामला नहीं देखा। आपका मामला असाधारण है और ये मेरे अनुभव के परे है। इसके बाद डॉक्टर चंदा ने बिपिन बाबू से कहा कि मेरा एक सुझाव है, मुझे नहीं पता कि ये काम करेगा या नहीं, लेकिन एक कोशिश करनी चाहिए, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, आप बेफिक्र रहिए। डॉक्टर चंदा ने उनसे कहा कि आप एक बार फिर से रांची जाएं, शायद वहां जाकर आपको कुछ याद आ जाए। इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है, बस इससे ज़्यादा मैं आपके लिए और कुछ नहीं कर सकता। इसके बाद डॉक्टर चंदा ने उन्हें नर्व टॉनिक और ट्रैंक्विलाइज़र दिया और उनसे कहा कि आपको अच्छी नींद लेने की ज़रूरत है और ऐसा करने से लक्षण ज़्यादा अच्छे से समझ में आ पाएंगे। अगली सुबह बिपिन बाबू को बेहतर महसूस हुआ। उन्होंने नाश्ता किया और उसके बाद वो अपने ऑफिस चले गए। वहाँ उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन दिए और उसी शाम को रांची के लिए टिकट ली। अब इसके बाद हम पार्ट फोर को पढ़ेंगे। और उसी शाम को वो रांची के लिए निकल गए। अगली सुबह वो रांची में ट्रेन से उतरे, तभी उन्हें ये एहसास हुआ कि वो पहले कभी यहाँ नहीं आए थे। वह स्टेशन से बाहर आए। इसके बाद वो टैक्सी में बैठकर पूरे शहर के चारों ओर गए। उन्होंने ये महसूस किया कि वहाँ की गलियाँ, इमारतें, होटल, बाजार, मोराबांदी हिल, इनमें से उनका किसी के साथ भी मामूली सा भी परिचय नहीं था। फिर उन्होंने सोचा क्यों ना हुंड्रू फॉल्स जाया जाए ताकि उनको वहाँ कुछ मदद मिल सके, क्योंकि वह खुद नहीं चाहते थे कि उन्हें ऐसा ना लगे कि उन्होंने कोई भी प्रयास नहीं किया। फिर उन्होंने एक कार की व्यवस्था की और दोपहर में हुंड्रू फॉल्स के लिए निकल गए। हुंड्रू फॉल्स में पाँच बजे कुछ पिकनिक मनाने वाले लोगों में से दो गुजराती व्यक्तियों ने बिपिन बाबू को एक बोल्डर के पास बेहोश पड़े हुए देखा। उन्होंने देखा कि बिपिन बाबू बड़बड़ा रहे थे कि मैं समाप्त हो गया, अब कोई उम्मीद नहीं बची है। अगली सुबह बिपिन बाबू कलकत्ता वापस आ गए। उन्होंने महसूस किया कि उन्होंने अपना सब कुछ खो दिया है, जैसे कि अपनी इच्छा शक्ति, अपना कॉन्फिडेंस, अपनी काबिलियत और यहाँ तक कि अपना दिमागी संतुलन भी। उन्हें लगा कि एक पल में उनका सब कुछ खत्म हो गया। बिपिन बाबू को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। उन्होंने डॉक्टर चंदा को फ़ोन किया और उन्हें घर पर आने के लिए कहा। इसके बाद उन्होंने नहाया और वो बिस्तर पर लेट गए। वो अपने दिमाग को ठंडा करना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने अपने सिर पर बर्फ की थैली लगाई। तभी उनका नौकर आया और उन्हें एक लेटर दिया, जिसे किसी ने लेटर बॉक्स में छोड़ा था। उस पर लाल पेन से उनका नाम लिखा हुआ था और साथ में एक हरे रंग का लिफाफा भी था। उन्हें ऐसा महसूस हुआ शायद उन्हें इस पत्र के माध्यम से कुछ पता चल जाए। उन्होंने लिफाफा खोला और पत्र बाहर निकाला। ये पत्र चुन्नीलाल का था। इस पत्र में लिखा था, डियर बिपिन, मुझे नहीं पता था कि आप अमीर बनने के बाद इतने बदल जाएंगे। क्या ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है कि तुम अपने पुराने दोस्त की मुश्किल समय में मदद नहीं कर पाए और जिसकी किस्मत बहुत ख़राब चल रही हो। मेरे पास पैसे नहीं हैं, इसलिए मेरे पास रिसोर्सेज भी बहुत सीमित हैं। मेरे पास जो इमेजिनेशन है वह एक हिस्सा है जिसका इस्तेमाल करके मैंने तुमसे बदला लिया, ताकि तुम्हें ये एहसास हो सके कि तुमने मेरे साथ कैसा बर्ताव किया। तुम इस लेटर को पढ़ने के बाद ठीक हो जाओगे और तुम ठीक हो भी। इसके बाद चुन्नीलाल इस पत्र में कहते हैं कि मैंने एक नॉवेल लिखी है जिसको किसी और ने पब्लिश करने के लिए कहा है। अगर वो इसे पसंद आ जाती है तो अगले कुछ महीनों के बाद ये छपकर आ जाएगी। तुम्हारा चुन्नीलाल। तो यहीं पर बिपिन बाबू इस लेटर को पूरा पढ़ लेते हैं। कुछ समय बाद डॉक्टर चंदा बिपिन बाबू से मिलने के लिए उनके घर पर आते हैं। तो बिपिन बाबू उनसे कहते हैं कि वो तो बिल्कुल ठीक हैं। रांची में ट्रेन से उतरते ही उन्हें सब याद आ गया। इसके बाद डॉक्टर चंदा ने कहा कि ये तो एक अनोखा मामला है, मैं इसके बारे में मेडिकल जर्नल में लिखूंगा। और फिर बिपिन बाबू ने डॉक्टर चंदा को बताया कि वह रांची में गिर गए थे, जिस वजह से उन्हें दर्द हो रहा है और उन्हें एक अच्छे पेन किलर की ज़रूरत है। तो यहीं पे ये कहानी समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।